नमस्कार, मैं हूं विनीता और आप देख रहे हैं the HD news. और the HD news के सेगमेंट में हम बात करते हैं अखबारों की सुर्खियों की। आज के अखबारों ने किन खबरों को प्राथमिकता से अपने पन्ने पर जगह दी है, तमाम उन खबरों पे हम विस्तार से चर्चा करते हैं। जी हाँ, तो आज तारीख है 18 मार्च और दिन है बुधवार का। तो आज के दिन किन खबरों ने पहले पन्ने पर जगह पाई है, अंदर के पन्नों पे कौन सी ऐसी खबरें हैं जो चर्चा का विषय दिन भर जिस पे चर्चा हो सकती है, तमाम उन खबरों पे नजर डालते हैं।
हिंदुस्तान ने जिस खबर को सबसे पहले अपने पहले पन्ने पर जगह दी है वो दरअसल जुड़ी हुई है कोरोना वायरस से। जी हाँ, तो कोरोना को बिहार में महामारी घोषित कर दिया गया है। बिहार में नोवेल कोरोना वायरस को राज्य सरकार ने महामारी घोषित कर दिया है। इसके तहत प्रशासन को असीमित अधिकार दिए गए हैं। राज्य सरकार किसी भी संदिग्ध व्यक्ति में कोरोना वायरस के लक्षण पाए जाने पर उसकी जांच और उसे बलपूर्वक आइसोलेशन वार्ड में भर्ती करा सकती है। जांच रिपोर्ट आने पर या 14 दिनों तक आइसोलेशन में रखने के बाद उसे छोड़ा जा सकता है। जो भी संदिग्ध जांच इलाज से इनकार करेगा उसके खिलाफ भारतीय दंड विधान की धारा 188 के तहत कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। कार्रवाई करने का अधिकार स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव और डीएम को सौंपा गया है। कोरोना को महामारी घोषित करने का उद्देश्य दरअसल इसके संक्रमण के प्रसार को रोकना और महामारी कानून के पालन नहीं करने वाले पर समाज हित में व्यापक कार्रवाई करना है। मंगलवार को राज्य सरकार ने स्वास्थ्य विभाग की अनुशंसा पर बिहार में एपिडेमिक डिजीज कोविड 19 नियमावली 2020 को तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया। विभाग की ओर से इस संबंध में राजकीय गजट के माध्यम से अधिसूचना जारी की गई। इस नियमावली को केंद्रीय कानून द एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 के विभिन्न प्रावधानों के तहत लागू किया गया है। वहीं दूसरी खबर भी दरअसल कोरोना से जुड़ी हुई है। 35 संदिग्धों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। तो अगम कुआं के आरएमआरआई में कोरोना वायरस के संदेह पर जांच कराने वाले मरीजों की संख्या 43 पहुंच गई है। मंगलवार तक 35 नमूनों की जांच पूरी की जा चुकी है। इनमें सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। अभी 5 नमूनों की जांच जारी है, जबकि शेष 3 नमूनों की जांच बुधवार को की जाएगी। इधर एक और खबर जिसको हिंदुस्तान ने अपने पहले पन्ने पर जगह दी है, बिना वार्षिक परीक्षा अगली कक्षा में जा सकते हैं बच्चे। दरअसल कोरोना की वजह से बिहार के सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों को शैक्षिक नुकसान नहीं होगा। संभव है कि पहली से आठवीं तक की कक्षाओं के बच्चों को बिना मूल्यांकन परीक्षा लिए ही अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया जाएगा। हालांकि इस पर अभी निर्णय बाकी है, लेकिन मंगलवार को शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव आर के महाजन ने कोरोना को लेकर विद्यार्थियों की पढ़ाई और परीक्षा स्थगित होने को लेकर पूछे जाने पर बताया कि विभाग विचार करेगा कि कैसे बिना मूल्यांकन विद्यार्थियों को अगली कक्षा में भेजा जाए। इधर बात अगर नौबतपुर की करें तो नौबतपुर की खबर को भी हिंदुस्तान ने अपने पहले पन्ने पर जगह दी है। घर में इलाज करा रही जर्मनी से लौटी एक महिला है। जी हाँ, तो नौबतपुर में विदेश से लौटे दो लोग खांसी और छाती में दर्द की शिकायत के बावजूद घर पर ही अपना इलाज करा रहे हैं। इस संबंध में स्वास्थ्य अधिकारियों को जानकारी दी गई।
बावजूद उन्हें आइसोलेशन वार्ड में भर्ती नहीं कराया गया है। इस लापरवाही से क्षेत्र में हड़कंप मचा है। क्षेत्र के लोगों को इसका पता तब चला जब नौबतपुर बाजार निवासी महिला मंगलवार को निजी क्लिनिक पहुंची। डॉक्टर को उसने बताया कि 7 मार्च को पति के साथ जर्मनी से वो लौटी है। इसके बाद क्लिनिक में अफरा तफरी मच गई। कोरोना से मिलता जुलता लक्षण मिलने पर तुरंत उसे पीएमसीएच जाने को कहा गया है। हालांकि महिला अस्पताल के बजाय घर चली गई। वहीं डॉक्टर के अनुसार नौबतपुर के पिपलावा स्थित गांव में पिछले हफ्ते एक तीस साल का युवक वुहान से भी आया है, वह भी इलाज कराने पहुंचा। अगली खबर बिहार की सियासत से जुड़ी हुई है, जिसे पहले पन्ने पर जगह दी है। जी हां, तो विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, उसके पहले तमाम जो सियासी गुणागणित हैं वो बिहार में दिखने शुरू हो गए हैं। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दरअसल मंगलवार की शाम पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से मुलाकात की। एक अन्य मार्ग में दोनों नेताओं में करीब एक घंटे तक ये बातचीत हुई है। मौजूदा हालात में दोनों की मुलाकात बेहद अहम मानी जा रही। बातचीत के बाद मांझी ने कोई भी जानकारी देने से मना कर दिया। बता दें आपको, जिस हम पार्टी के मांझी अध्यक्ष हैं वो अभी गठबंधन महागठबंधन का घटक दल है। दोनों की इस मुलाकात से सूबे की खासकर महागठबंधन की सियासत गर्मा गई। पिछले दो दिन से मांझी अपने बयानों से महागठबंधन के प्रमुख दल राजद पर निशाना साधा है। सोमवार को उनके आवास पर रालोसपा नेता उपेंद्र कुशवाहा और वीआईपी अध्यक्ष मुकेश सहनी ने भी मुलाकात की। इसके बाद तीनों नेताओं ने अल्टीमेटम दिया था कि अगर मार्च तक महागठबंधन की कोऑर्डिनेशन कमेटी नहीं बनी तो उनके रास्ते अलग होंगे। एक और खबर, जी हाँ, तो प्लेटफॉर्म टिकट का दाम अब पचास रुपए हो गया है। तो आम लोगों की जेब पर महंगाई का एक और जबरदस्त वार पड़ता हुआ दिख रहा है। कोरोना वायरस के फैलाव को कम करने के मद्देनजर इस तरीके का कदम उठाया गया है। तो दानापुर मंडल ने तेरह स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट का मूल्य बढ़ाकर दस रुपए से पचास रुपए कर दिया है। उन्नीस मार्च की अर्धरात्रि से बढ़ा हुआ दाम देना पड़ेगा। दानापुर मंडल रेल प्रबंधक सुनील कुमार ने बताया कि भीड़ कम करने के उद्देश्य से ऐसा किया गया। Patna, Patna साहिब, दानापुर, पाटलिपुत्रा, राजेंद्र नगर, बख्तियारपुर, बाढ़, आरा, बक्सर, मोकामा, जहानाबाद, बिहार शरीफ और राजगीर स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट महंगे हुए हैं। इधर एक और खबर जिसको हिंदुस्तान ने अपने पहले पन्ने पर जगह दी है, अपनी मेट्रो के अंतिम रूट को सरकार की मंजूरी मिल गई है। Patna मेट्रो रेल प्रोजेक्ट अब रफ्तार पकड़ेगा। राज्य सरकार ने मेट्रो का रूट फाइनल कर दिया है। जापानी एजेंसी जाइका ने इस प्रोजेक्ट के लोन को प्राथमिकता सूची में शामिल कर लिया है। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की तरफ से दिए गए बदलाव के सुझावों को सरकार ने मान लिया है। अब मेट्रो के दोनों कॉरिडोर की लंबाई बढ़कर बत्तीस दशमलव एक दो किलोमीटर हो गई है। इसमें पहला सत्रह दशमलव नौ पाँच और दूसरा चौदह दशमलव एक सात किलोमीटर लंबा होगा। वहीं एतवारपुर डिपो की जगह अब मेट्रो के दोनों डिपो न्यू आईएसबीटी पर ही होंगे। मेट्रो स्टेशनों की संख्या भी बढ़कर छब्बीस हो गई है।
फिलहाल आज अखबारों की सुर्खियों में बस इतना ही। कल फिर हम हाजिर होंगे। कल के अखबारों ने किन खबरों को प्रमुखता से जगह दी है, तमाम उन खबरों पर चर्चा करेंगे। लेकिन तब तक के लिए बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए the HD news. नमस्कार।